दोस्तों नमस्कार। एक छोटी सी कहानी आज जिससे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। अक्सर हम जीवन में दूसरों की बुराई करते रहते हैं, हम दूसरों में कमी निकालते रहते हैं और अपने को श्रेष्ठ बताते रहते हैं कि मैं ऐसा, मैं वैसा। जब किसी की तारीफ की भी जाती है आप वहाँ जल भुन जाते हैं और ईर्ष्या में आकर उस व्यक्ति को या उस संबंधित तथ्य को आप नीचे दिखाने की कोशिश करते हैं। क्या इससे हम ऊंचे बढ़ जाएंगे? क्या इससे हमारी लकीर बड़ी हो जाएगी? हमें अपनी लकीर को बड़े करने पे ध्यान देना चाहिए। यह नहीं कि हम दूसरे में कमी निकालते रहें, दूसरे में दोष निकालते रहें। ऐसे ही एक व्यक्ति एक टेलीफोन बूथ पर गया। टेलीफोन बूथ पर जाकर उसने एक किसी महिला को, किसी संभ्रांत महिला के यहाँ कॉल लगाई और जब उस महिला ने कॉल उठाया तब इस व्यक्ति ने कहा कि मुझे आपके घर पे खाना बनाने के लिए आपको एक रसोइया चाहिए क्या? तो उस महिला ने कहा कि नहीं, मुझे कोई रसोइया नहीं चाहिए, मुझे किसी रसोइये की ज़रूरत नहीं है। फिर यह जो टेलीफोन करता है यह लड़का, या फिर उससे कहता है कि मैं बहुत अच्छा खाना बनाना जानता हूँ और कई विधि से मैं खाना बहुत अच्छे तरीके से बना सकता हूँ। फिर वह महिला कहती है कि नहीं, मुझे अभी किसी रसोइये की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। यह व्यक्ति फिर कहता है कि मुझे अवार्ड मिल चुकी है, मैं इस प्रमाण पत्र प्राप्त रसोइया हूँ और मैं बहुत अच्छा खाना बनाता हूँ। और यह सब घटना वह टेलीफोन बूथ वाला जो वहाँ बैठा था, वह उसका वहाँ का मालिक, वह देख रहा था। फिर जब उस महिला ने फिर कहा कि नहीं, हमारे पास जो बंदा है हम उससे बहुत खुश हैं, वह बहुत ही अच्छा खाना बनाता है और हमें किसी रसोइये की ज़रूरत नहीं है। यह लड़का फिर कहता है कि एक बार सोच लीजिए, मुझे काम की भी ज़रूरत है और आपको अच्छा खाना भी मिल जाएगा। यह महिला फिर कड़े शब्दों में कहती है कि मैंने तुमको कहा ना कि मुझे किसी रसोइये की ज़रूरत नहीं है, हमारे पास जो रसोइया है वह बहुत अच्छा है और हम उसके काम से खुश हैं, हम उसे निकाल नहीं सकते। अब वह टेलीफोन बूथ में जो लड़का गया हुआ था वह मुस्कुराता है और वह फ़ोन रखता है और वहाँ से वो जब निकलने को होता है तब टेलीफोन बूथ का जो मालिक होता है वह उससे कहता है कि हमें रसोइये की ज़रूरत है और हम तुम्हें उस महिला से भी ज़्यादा सैलरी देंगे, तुम हमारे यहाँ खाना बनाने आ जाओ। तब वह युवक कहता है कि नहीं, उसकी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तब यह मालिक कहता है कि अभी तो तुम नौकरी मांग रहे थे और गिड़गिड़ा रहे थे। तब वह युवक कहता है कि वह महिला जिसको मैंने कॉल लगाया था वह जिस बंदे के बारे में बात कर रही थी क्योंकि वह अपने रसोइये से खुश है, मैं वही रसोइया हूँ। मैं तो अपना टेस्ट लेने आया था कि क्या सचमुच में मैं ठीक खाना बना रहा हूँ या नहीं, मैं अपने काम को सही ढंग से कर रहा हूँ या नहीं।
दोस्तों, ये छोटी सी कहानी, लेकिन यह हमको बताती है कि जब हम अपने काम में परफेक्ट होते हैं, हम अपने काम में डूबे हुए होते हैं, हम उसमें अपना 100% देते हैं, तब हमारी डिमांड बढ़ जाती है। कोई भी व्यक्ति ऐसे विशेषज्ञ को छोड़ना नहीं चाहेगा जिसे किसी विषय में, किसी चीज़ में डीप नॉलेज हो, जिसमें वह सिद्धहस्त हो। और यह सिद्धहस्तता कब आएगी? जब आप उस काम में, वह कोई भी काम हो, वह खाना बनाने से लेके बड़े बड़े बिजनेस की बात हो या कोई भी कला हो, जब तक आप उसमें विशेषज्ञ नहीं होते आपकी डिमांड नहीं बढ़ती। आप उथले उथले चीज़ों को सीखते हैं, उथले उथले चीज़ों को जानने की कोशिश करते हैं, उससे आपका कोई भला नहीं होने वाला है। जब आप अपने काम में परफेक्ट होंगे तब आपकी डिमांड बढ़ जाएगी। क्या आपने अपना टेस्ट इस तरह लिया है? क्या आपने अपनी परीक्षा स्वयं ली है कि आप जो काम कर रहे हैं क्या वह वाकई तारीफ के काबिल है? क्या आपके जो भी बॉस हैं, जो भी आपके मालिक हैं, जो भी आपके ऊपर लेवल के लोग हैं या जो बिजनेस में हैं, जो किसी कला में हैं, आपके जो जुड़े हुए लोग हैं, आपके जो कला को पसंद करने वाले लोग हैं, फिर वह संगीत हो, वह ड्राइंग हो, पेंटिंग हो, कुछ भी हो, जो आपके पसंदीदा लोग हैं, क्या वह आपके काम से खुश हैं? क्या आपने कभी ऐसी परीक्षा स्वयं देने की कोशिश की है? ऐसे ही एक किस्सा अनिल अंबानी, भारत के अमीर फैमिली में से एक ने इस घटने का वर्णन किया था। बात तब की है जब अमिताभ बच्चन पूरी तरह दिवालिया घोषित हो चुके थे और बिल्कुल वह सड़क पर आ गए थे, उनकी हर एक चीज़ नीलाम होने वाली थी। उनकी यह हालत देखकर धीरू भाई अंबानी, जो उस समय भारत के सबसे अमीर व्यक्तियों में से थे, उन्होंने अपने छोटे बेटे अनिल अंबानी, जो कि अमिताभ बच्चन के बहुत अच्छे मित्र थे, उनसे कहा कि इस लड़के को पैसे की ज़रूरत है, इसे पैसा दे दो। और वह पैसा इतना था कि अमिताभ बच्चन का कर्ज बहुत आसानी से चुकता हो सकता और सरप्लस पैसा भी उनके पास आ जाता। और यह ऑफर लेकर अनिल अंबानी अमिताभ बच्चन के पास गए भी, लेकिन वह अमिताभ बच्चन था। उसने सीधे सीधे मना किया कि इस पैसे से आप मुझे कर्ज मुक्त तो कर दोगे, लेकिन मैं सफल कभी नहीं हो पाऊंगा। और उन्होंने उस पैसे को लेने से बिल्कुल भी मना कर दिया। अनिल अंबानी इस घटना का वर्णन करते हुए कहते हैं कि वह अमिताभ बच्चन था जिसने फिर से मेहनत चालू की। उसने पैसे पाने के लिए कुछ बी ग्रेड की फिल्में भी की। उन्होंने मेहनत जारी रखा, काम करते रहे, काम करते रहे और आज वह फिर से भारत के अमीर व्यक्तियों में से हैं। आज 80 वर्ष की उम्र में भी वह लीड रोल में हीरो के बतौर जाने जाते हैं। उनकी इस <clears throat> इस मेहनत को, इस तरह सफल होने के अंदाज को देखकर धीरू भाई अंबानी ने अमिताभ बच्चन के बारे में कहा था कि यह लड़का मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि इसे मालूम है कि गिर गए हैं तो कैसे उठना है। और यह उठ आप कब पाएंगे? जब आपको स्वयं पर भरोसा हो। और स्वयं पर भरोसा कब आएगा? जब आप उस काम में पूर्ण रूप से डूबेंगे, जो भी आपका फील्ड हो। मैंने उदाहरण अमिताभ बच्चन का दिया, वह एक्टिंग के क्षेत्र में अग्रणी है। आज वह एक अनिवार्य सबके पसंदीदा एक्टर हैं। 80 वर्ष की उम्र में भी उन्हें नवयुवक नवयुवतियां पसंद करते हैं। वह इसलिए नहीं कि वो कोई उनका भाग्य बहुत अच्छा था, उन्होंने अपने आप को इस काबिल बनाया। यह छोटी सी घटना से जहां पे उन्होंने इतनी बड़ी रकम को लेने से मना किया, यह दर्शाता है कि अमिताभ बच्चन को अपने कला, अपने कार्य के प्रति कितना प्रेम था। उन्होंने उस कार्य को बिकने नहीं दिया, बिकाऊ नहीं बनने दिया। क्या हमारे साथ ऐसा होता है? क्या हम अपने कार्य की भी कभी परीक्षा ले पाते हैं? क्या हम जो कार्य कर रहे हैं वह कोई भी फील्ड हो, वह अध्यात्म हो, वह खेल हो, वह कला हो, वह कोई नौकरी हो, वह कोई भी काम हो, क्या हम अपनी परीक्षा लेते हैं कि वाकई में जो हम काम कर रहे हैं क्या उसे पसंद किया जा रहा है, या अपने ही मुंह में मियाँ मिट्ठू बनना। लोग अपने मुंह से अपनी तारीफ किए पड़े रहते हैं कि मैं ऐसा, मैं ऐसा, उन्हें कोई पूछता नहीं है, लेकिन अपनी तारीफ वो अपने मुंह से करके अपने आप को साबित करने पे कोशिश करते हैं कि हम बहुत अच्छे हैं। जब आप अच्छे होते हैं तो लोग पीठ पीछे आपकी अच्छाइयाँ ही बात करते हैं। जब आप में कोई कमी रह जाती है, कोई आप में असफलता हो जाती है, तो उसकी बातें भी पीठ पीछे की जाती हैं। अब यह आपका उस कार्य प्रति लगन और आपका व्यवहार है कि आप पीठ पीछे तारीफ योग्य कार्य कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। इन दो छोटी कहानियों से आप अपने जीवन को बदल सकते हैं। आप जो भी काम करें, कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता, उसमें सफल हो सकते हैं, बशर्ते आप उसमें अपना 100% देना सीखें। उस काम को प्यार करें, उस काम को पैसे के लिए नहीं, उससे आपको प्यार है इसलिए आप वो काम करते हैं। फिर देखिए आप कभी असफल नहीं होंगे। गिर भी जाएंगे तो कैसे उठना है और कैसे दौड़ना है यह आप बहुत अच्छे से जानेंगे। और कभी-कभी अपनी परीक्षा भी लीजिए कि आप जो भी कर रहे हैं क्या वह वाकई में अच्छा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं।